हेलो दोस्तों मेरा नाम हिनी रच सौगत है आपका ITA टेक्स यूट्यूब चनल पर दोस्तों आज की है वीडियो ITA के उन सभी स्टूटेंट के लिए इंपूटेंट होने वाली है जो कि अभी सेकेंड डियर में है दोस्तों इस वीडियो में हम एंपूटेंट के मोश्ट इंपूटेंट कोसन देखने वाले है जो कि आपके सेकेंड यर के लिए बहुत ही इंपूटेंट होने वाले है आपके ITA के एक्जाम के लिए दोस्तों चाहे आपके CV Trade से ITA कर रहे हूं यहाँ पर आपको कुछ question दिये जाएंगे और उसके option दिये जाएंगे आपको इन सभी question को बहुत द्यान से देखना है और अगर आपको इन answer आता है तो आप हमारा answer जाने से पहले अपना answer जरूर comment कर देना कि आपको क्या लगता है कि इस question का answer क्या होगा दोस्तों अगर आपको second year के employee skill के question का pdf चाहिए है तो आप comment में लग देना कि हमको pdf चाहिए है तो हम उसका link आपको देदेंगे तो आप बहाँ से इसका link से download कर सकते हैं इसका pdf या तो पर हम इसका link के description में भी देदेंगे तो आप बहाँ से इसका pdf डाउनलूट कर पाएंगे दोस्तों अगर आपका employee skill से सम्मझेद कोई भी डाउटर जाता है तो आप comment में लग देना हम आपको सारा डाउट बहाँ पर clear कर देंगे और आपका second year का exam होने बाला है employee skill का तो उसके लिए सारे question बहुत ही important होने बाले हैं तो आप इस वीडियो को ध्यान सा जरू देखिएगा तो चली शुरू करते हैं हमारे वीडियो दोस्तों employee skill में आपको 6-7 chapter होते हैं जिनमें से आपको English language, computer knowledge और स्वाजाग रिखता, employment इस तरीके के और भी 4-5 chapter होते हैं जो कि आपको पढ़ना होता है उसके लिए आप अपनी book में भी देख सकते हैं यहाँ पर हम केबल आपको most important question बताने बाले हैं लेकिन यहाँ पर आपको 3-4 question ऐसे पूछ लिए जाते हैं जिनमें आपको बहुत ज्यादा दिमाख लगाने की जरूरत होती है तो हम इन सारे question को इस वीडियो में कबर करेंगे तो आप इस वीडियो को पूरे ज़रू देखना चलिए हम अपना पहला question देखते है पहला question है स्वाजाग रुक्ता काबोद खाली स्थान से होता है option A हे हिर्दाए B हे ब्यक्तित्व C हे मनुष्ट D option में है समाज दोस्तों हमारा answer जाने से पहले आप अपना उत्तर ज़रूर कमेंड में करें ताकि आपको भी पता सल सके कि आप कितने answer सही कर पाते हैं तो हम जानते है मनुष्ट की ब्यक्तित्व से उसकी स्वाजारुक्ता कबोद करा जा सकता है इसलिए B option सही हो जाएगा दूसरा question है उत्तारन से आप क्या समझते हैं कतनी की अभी ब्यक्ति character को बोलने का तरीका सब्दावली को बोलने का तरीका या सुनना तो हम जानते हैं जब हम कतनी की अभी ब्यक्ति करते हैं तो उसे उचारन बूला जाता है इसलिए A option सही हो जाएगा तीसरा question है आपको अपने साक्षातकार के लिए कब आने की योजना बनानी चाहिए साक्षातकार का मतलब होता है interview जब आपका interview होता है तो आपको कम से कम 30 मिनट पहले आने की योजना बनानी चाहिए इसलिए A option सही हो जाएगा आप देख सकते हैं दोस्तों कितना ही स्राल question आपको एक्जाम में पूछे जाएंगे तो आप वीडियो को पूरे जरूर देखना दोस्तों अगर आपको बहुत सारे question का अंसर पता है तो आप comment में जरूर लिख करना कि आप इनमें जिक कितने answer सही कर पाए है चौता question है जो कि आपको English language से पूछा गया है Sunrise in the East इसमें कौन सा tense है दोस्तों जितने भी tense होते हैं बहां से एक नएक question आही जाता है तो आप tense को जरूर से ध्यान से पढ़ लीजिएगा इस question में आप देख सकते हैं Rise में यहाँ पर ES लिखा है CPU को computer का दिमाग कहा जाता है जोस्तों employee skill के question में CPU का full pump भी बहुत बार पूछा गया है जो कि central processing unit होता है तो आप इसे जरूर ध्यान से याद कर लेना CPU का full pump central processing unit question है नेमने में से कौन सा nonverbal sensorine का प्रकार है एक question आपको communication skill से लिया गया है यहां से भी आपको 2-3 question देखने मिल जाएंगे जिसका answer हम आपको बताते है A option सही है क्योंकि जो सरीरिक हावा होते हैं जैसे हम इसारे से कुछ भी बुलते हैं तो यह nonverbal sensorine के अंतरगत आता है इसलिए A option सही हो जाएगा साथ बाका question है सभी से प्राथनाई की समय पर पहुँचें इस बाके का सही अंग्रेजी इनुबाद क्या होगा अगर आपको थोड़ी बहुत भी English आती है तो इसका answer आप बता सकते हैं सभी से प्राथनाई की समय पर पहुँचें इसको हम जब इंग्लिस में translate करेंगे तो इसके लिए D option सही होगा All are requested to reach in time आठबा question देखते हैं संदेश by संके तक है जो खाली स्थान कार करता है दोस्तों आप किया पर कुछ question ऐसे अलग से लग रहे होंगे क्योंकि अभी तक आपने Employability skill की पड़ा ही नहीं की है तो आप वीडियो के बीच में ना छोड़ें क्योंकि आँगे बहुत ही महत्मूर question है तो इस कांसर हम देखते हैं ग्राही के लिए प्रेरक की तरह संदेश कार करता है मतलब ए उप्सन सही हो जाएगा नौबा question है MS bird में copy command की shortcut की है दोस्तों ITI की exam में shortcut की से एक दो question जरू पूँचे जाते हैं तो जितने भी shortcut की आप याद कर सकते हैं जरू कर लेना इस कांसर है भी क्योंकि control प्लस C से हम copy कर सकते हैं दसबा question है नेमने लिखित में से क्या computer का output अपकरण है जितने भी input और output अपकरण है ग्यारबा question है बैंकिंग प्रक्रिया में कौन सा दस्ताविज पहचान पत्र के रूप में माने नहीं है यहाँ पर आप option में clear देख सकते हैं पासपोर्ट फोटो यहीं आपको पहचान पत्र के रूप में माने नहीं होगी जबकि आधार कार्ट, ड्राइबिंग लाइसेंस और बोटर आईडी यह सहब आपके पहचान पत्र के रूप में माने हो जाएंगे बारबा question है एक computer network जो राश्टी यह वा अंतर राश्टी सीमा में फैला होता है क्या कहलाता है यहाँ पर आपको LAN और बेन यहाँ से एक question पूँचा गया है तो इनका full form भी आपके याद होना चाहिए LAN का full form होता है Local Area Network और WAN का full form होता है Wide Area Network तो बारबे question का अंसर है भी Wide Area Network तेरबा question है जो कि आपको परियाबरन से सम्मन्दत पूँचा गया है नेमने में से क्या सी यू सुन बोलते है तो इसके साथ में good bye भी भी बोल सकते है लेकर हम good morning के साथ या very good या how are you के साथ में good bye कभी भी भी नहीं बोलते है तो इसलिए B option सही हो जाएगा तो बार question है बोलने में क्या चीज़ बादाक है दोस्तों यह question बहुत बार पूँचा गया है तो इसको तो आप जरूर याद कर लेना बोलने में क्या चीज़ बादाक है तो गबराहट इसका अंसर हो जाएगा मतलब C option इनमें से उध्मी का कार क्या है बितरन बेवस्ता तयार करना हुझी की बवस्ता करना उपकरम का प्रिबंद अगर आप एक गद्धमी है तो यह सभी कार्याप को करने होंगे मतलब D option सही हो जाएगा उप्रोक्त सभी 17 question है नमने में से कौन सा अच्छा संप्रेशन है आप खुद भी सोच सकते हैं अगर संदिस इसप्रेश्ट और सीधा है तो इसे हम अच्छा संप्रेशन बोलेंगे मतलब D option सही हो जाएगा 18 question है नमने में से कौन सेर्च इंजन है बहुती सरल question है अगर आपको इनका आंसर पता है तो आप कमेंट में चलू लिख देना तो गूगल आपका सेर्च इंजन होता है मतलब D option सही हो जाएगा और नाइस बहा question है ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कौन सा गैस उत्तरदाई होता है यह option में देख सकते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कारबंडाई उक्साइड उत्तरदाई होता है यहाँ पर कभी कभी आपको option में CO2 भी लिखा मिल जाएगा तो इसे भी आप याद कर लेना कि CO2 को ही कारबंडाई उक्साइड बूला जाता है 20 वा question है साक्षात कार सिश्टाचार के अंतरगत निमनलेखित मैसिक या डू की स्राणी में आता है मतलब जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आपको क्या करना है वहाँ पर तो C option में आप देख सकते हैं सांत सुभाव आपका होना चाहिए तो यह आपको साक्षात करके सिश्टाचार के अंतरगत आएगा मतलब C option सही हो जाएगा 21 वा question है इंटरनेट पर किया गया कोई अबैदकार क्या कहलाता है इस कांसर तो आपको पता ही होगा साइबर क्राइम मतलब B option सही हो जाएगा 22 वा question जो कि आपको फिलिंदा ब्लैंक्स में पूँचा गया है He has good, خाली स्थान, money तो यहाँ पर आपको खाली स्थान की जहर के आएगा यह भरना है तो money के साथ में आपको मस लगा सकते है मतलब D option यहाँ पर सही हो जाएगा He has good, much money मतलब उसे बहुत सारा पैसा मिला 23 वा most important question है जो कि हमेशा आपको पूशा जाएगा RAM का full form क्या होता है तो RAM का full form होता है Random Access Memory इसी के साथ में आपको ROM का भी full form याद कर लेना है जो की होता है Read Only Memory D option में जो लिखा हुआ है ठीक है, इसका A option सही हो जाएगा 24 वा question है परियाबर अन्दिबस कब बनाया जाता है तब दोस्तों 5 जून को परियाबर अन्दिबस मनाया जाता है मतलब D option इसका answer हो जाएगा 25 वा जो की last question है बहुती स्रॉल है Clock में कौन सा swear है यहाँ पर आपको English language में जो swear और benzen होते है मतलब bowels यहाँ पर बताना है तो clock में आप देख सकते हैं ओ जो लेटर लिखा हुआ है भाई आपका swear है मतलब bowels है इसलिए B option सही हो जाएगा दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आपने सबी दोस्तों में से share जरूर कर देना ताकि हमारी मेनत भी सपल हो सके और उन तक भी है most important question पहुंच सकें ताकि भाई भी आपने एक्जाम में पास हो सकें और आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप प्लीस हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आई टेई से सम्मन्नित आने वाली सभी अपडेट आप तक पहुंच सकें आपका बहुमूल समय दने के लिए बहुत पहुत धन्यवाद चलिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो पर